हलो फ्रेंस अभी हम जानेंगे ड्राइ इस्ट का क्या मतलब होता है ड्राइ इस्ट का मतलब होता है सूखी खमीर बेकिंग सामगरी सूखी खमीर बेकिंग में उप्योग होने वाला एक परकार का खमीर होता है जो सूखे रूप में आता है चलिए friends इसी दो example के जरीए समझ लेते हैं The recipe calls for a dry yeast इसका हिंदी में मतलब होता है इस recipe में सूखा खमीर चाहिए इसी तरह second example है Dry yeast is used in bread making हिंदी में इसका मतलब है सूखा खमीर bread बनाने में उपयोग होता है Friends उमीद करता हूँ दो example के जरीए आप dry yeast का मतलब समझ गए होंगे धन्यवाद